नमस्कार। maa chandraghanta ki katha. Navratri के तीसरे दिन माँ दुर्गा के तीसरे रूप चंद्रघंटा की पूजा अर्चना की जाती है। माँ दुर्गा के पहले दो रूप शैलपुत्री और दूसरा ब्रह्मचारिणी भगवान शंकर को पाने के लिए हैं। जब माता भगवान शंकर को पति के रूप में प्राप्त कर लेती हैं, तब वह आदि शक्ति के रूप से प्रकट होती हैं और चंद्रघंटा कहलाती हैं। माँ दुर्गा का यह रूप परम शांतिदायक और कल्याणकारी है। माता के मस्तक पर घंटाकार के अर्ध चंद्र के कारण माता का नाम चंद्रघंटा पड़ा। माँ चंद्रघंटा का शरीर स्वर्ण के समान उज्जवल है और माँ सिंह पर सवार रहती हैं। माता के दसों हाथों में विभिन्न प्रकार के अस्त्र शस्त्र सुसज्जित हैं। माता के कंठ में श्वेत पुष्प की माला रहती है और शीर्ष पर रतन जड़ित मुकुट विराजमान रहता है। सिंह पर सवार maa chandraghanta युद्ध के लिए हमेशा तत्पर रहती हैं एवं माता के घंटे से निकलने वाली प्रचंड ध्वनि असुरों को भयभीत करती है। मां चंद्रघंटा साधना में मणिपुर चक्र को नियंत्रित करती हैं। मां दुर्गा की यह तीसरी शक्ति तृतीय चक्र पर विराज कर ब्रह्मांड को संतुलित करती है और महा आकर्षण पैदा करती है। चंद्रघंटा माता की वंदना से मन को परम सूक्ष्म ध्वनि सुनाई देती है, जो मन को बहुत ही शांति प्रदान करने वाली है। माता के साधक को आध्यात्मिक एवं आत्मिक शक्ति और शांति मिलती है। मां चंद्रघंटा की उपासना से भक्तगण समस्त संसारिक कष्टों से छूटकर सहज ही परम पद के अधिकारी बन जाते हैं। maa chandraghanta का स्वरूप अत्यंत शांत होने के साथ साथ वीरता से भरपूर है। माता के भक्त को वीरता और विनम्रता में एक संबंध महसूस होता है। माता के भक्त के शरीर की कांति हमेशा बढ़ती जाती है और भक्त का स्वर दिव्य हो जाता है, जो साधारण मनुष्य देख नहीं सकता, परंतु माता के भक्त उसे अनुभव कर सकते हैं। साथ ही में मां चंद्रघंटा के साधक को इस संसार में यश, कीर्ति और सम्मान मिलता है। Navratri के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा के बाद इस कथा को पढ़ना या सुनना बेहद शुभ माना गया है।
मां चंद्रघंटा को लाल रंग बहुत ही प्रिय है, इसलिए पूजा में लाल रंग के वस्त्र पहनना शुभ मानते हैं। मां चंद्रघंटा की पूजा में दूध का प्रयोग भी कल्याणकारी बताया गया है। maa chandraghanta ki katha पौराणिक कथा में बताया गया है कि प्राचीन काल में जब देवताओं और दैत्यों के बीच में एक बड़ा भारी युद्ध चल रहा था, तब देवताओं की तरफ से इंद्रदेव और दैत्यों की तरफ से महिषासुर उस युद्ध में लड़ रहे थे। युद्ध के अंत में महिषासुर की विजय हुई और परिणाम स्वरूप उसने देवलोक पर अपना आधिपत्य स्थापित कर दिया। इसके बाद महिषासुर ने देवताओं को वहां से निकाल उन पर अत्याचार करना शुरू किया। महिषासुर के अत्याचार से घबराकर सभी देवतागण त्रिदेव भगवान ब्रह्मा, विष्णु और शिवजी के पास पहुंचे। अपनी स्थिति के बारे में बताते हुए देवताओं ने त्रिदेवों को बताया कि महिषासुर ने सूर्य, चंद्रमा, वायु और देवराज इंद्र के साथ साथ अन्य सभी देवताओं के अधिकारों को भी छीन लिया है। देवतागण तो उसके अत्याचार से परेशान हैं ही, परंतु अब देवताओं को पृथ्वी लोक की भी चिंता सता रही है। त्रिदेवों ने जब यह बात सुनी तब उन्हें बहुत क्रोध आया और इस भयंकर क्रोध के कारण उनके मुख से काफी ऊर्जा निकली। साथ ही सभी देवताओं के शरीर से भी ऊर्जा उत्पन्न हुई और इस ऊर्जा से माँ भगवती प्रकट हुई। वो माँ भगवती जो भयंकर दैत्य सेना का संहार करने वाली हैं, देवताओं को उनका भाग दिलाने वाली हैं। वो माँ भगवती जो अपने भक्तों को मन वांछित फल देने वाली हैं और इस संपूर्ण जगत की पीड़ा का पल में ही नाश करने वाली हैं, जो मेधा शक्ति हैं। माता का मुख मंद मुस्कान से सुशोभित है, निर्मल है और परम शांत है। इस प्रकार से प्रकट हुई माँ भगवती को सभी देवता गणों ने विभिन्न प्रकार के अस्त्र शस्त्र भेंट में दिए। भगवान शिव ने माँ को त्रिशूल दिया, भगवान विष्णु ने अपना चक्र दिया, इंद्रदेव ने अपना वज्र और ऐरावत हाथी माता को भेंट किया, सूर्य देव ने अपना तेज, तलवार और सवारी के लिए शेर को भेंट किया। मां चंद्रघंटा का सुंदर और बेहद शांत रूप क्रोध आने पर उतना ही विकराल और भयानक हो जाता है।
उनके खुश होने पर जगत का अभ्युदय होता है और क्रोध आने पर माँ तत्काल ही कई कुलों का सर्वनाश कर देती हैं। माँ चंद्रघंटा ने राक्षसों के समूह का संहार करने के लिए जैसे ही धनुष की टंकार को धरा, वह गगन में गूंजा। वैसे ही माँ के वाहन सिंह ने दहाड़ना शुरू किया और माता ने फिर घंटे के शब्द से उस ध्वनि को और बढ़ा दिया, जिससे धनुष की टंकार, शेर की दहाड़ और घंटे की ध्वनि से सभी दिशाएं गूंज उठी। इस भयंकर शब्द ध्वनि से दैत्य सेना का तो वहीं संहार हो गया। फिर माँ ने महिषासुर का वध किया और इसके बाद यह देवी चंद्रघंटा कहलाई। माता की पूजा, कथा और आरती के बाद हो सके तो शंख या घंटा ज़रूर बजाएं। इससे घर की नकारात्मक खत्म होती है। धन्यवाद।